यह अभी बहुत मुस्क्रार रहा है तो क्या बना आज का तो गाई जब हम लोग पहुंच चुके हैं बर्शैनी टू बिश्करी के बीच मिडवे में यह हैं पुल्गा के घर और कुछ होटल जोन स्टे बनी हुए है आएगा आए गुर्बॉर्णिंग तो मारी मिश्क्री में गुर्बॉर्णिंग हो चुकी है अचीर नहीं दाई रात को कभी जल्दी सोचुके थे हम लोग तकरीबर दस से पहले-पहले सोचुके थे और कल बहुत थी जादा थक गए अब ही मिश्क्री में रिफ्रेश हो गया हूं है मुझे करने अपने बैक पैक और ब्रेकफास्ट करके निकलना है क्योंकि हमसे पहले जो ग्रूप था वो सुबह तकरीबन साथ-चे-चे साथ के आसपास निकल जुका है और हमें बच गया भी आठ तो ग्रूप इसलिए जल है पैसां आप सकता है तो हमलों अपना बैक पैक करने बाले है और है मेरे बैक पैक में देख सकते हो आप आ है मैं अए अथ Podcast मे अ करत रावान तरह मेना कच्रा स्टार्टिन दिन से ही सवाल के रखना है शायद मुझे लगता है मेरे पास अप नहींी और रहेहा Pres living क्योंकि मेरा पावर बैंक कर लाडात कोई खतम हो गया था शायद यह लास्ट ब्लॉग है विश्करी का और बैटरी होगा तो मैं जरूर ब्लॉग बनाऊगा अगर नहीं होगा तो शायद यहीं तक हमारा साफर समापत है यहां से आप इजी है बहुत इजी यहां से हमें अगर नहीं होगा तो हमें यहां से सीधा बर्शैनी उतरना है फिर बांसे हमें बस मिलेगी और घर के और निकलेंगे ठीक है बाई-बाई-बाई-चोटा साथी मिल गया था करोज वास्ते में क्यों बहुत फ्रेंडली डॉग है बहुत जादा फ्रेंडली इना तो काडता ह रात कहीं हमारे वास गें बस गया था गदा का गदा निक टागा फिसे उतर लगषों से गया ठीक हाईगे बड़क बना रहे है टीजर यह चाहीं हम आटिक हरा उकभी कबादीगे को कर रहे है कि जर इडा टाग से दिख रहा है दिकें देलित मुझे लगा मेरा हाथ काट लिया है सेम तो जी मेरे दोस्त रभी किटर दिखता ही है यह भी पिस्कित खारी है और यह भी पिस्कित खा रहा है इसमें और इसमें कोई डिप्रेंश में है इसमें बहुत एक्साइटिड है आज घर जाने के लिए और टोपी तो बहुत ही पाफ स्टाइल से रखिया और टकला भी दिख रहा है साथ में रभी कुछ कहना चाहोगे आप इस ट्रैक के बारे में सरपास ट्रैक के बारे में बहुत सारे शब्द है नहीं होगी रात खत्म होगी नहीं आरा उजबूसों गिद्वा हमेश आज़ा रभी कैसा है तो आपके देखो बुल्डवी कैसा है तेस्टी है, खा के देखो, बहुत रही है, पाड़ों में मज़ा और पूरी भाजीएगा, आप सामनी का वीव भी देख सकते हो, तो वाइज हमारी बैक पैकिंग भी हो चुकी है, और हमने अबना कैम भी अच्छे से चेक कर लिया है, और अब हम लोग निकल रहे हैं बर्शै बाई जी बाई बाई करो फिर, ओके बाई बाई जी? तो चलो जल्दी जल्दी से चारो तरफ बहुत ही घना जिंगल बस अभी हमें एक गंटा और लगेगा नीचे पहुंचने में हम लोग अराम अराम से जा रहे हैं ऐसे कोई जल्दी नहीं हमें जब हम लोग पहुंच चुके हैं बर्शैनी टूबिश क्री के बीच मिडवे में तो अब यहां पर खाली-ख सारी सा स्पेस हैं और कापी बैठ में लाइक भी जगा है हम लोग इदर रेस्ट करेंगे अच्छे से और पानी-पनी प्येंगे फिर हम लोग आगे निखलेंगे बशैनी चूर मुझे लगता है हमें बांपर बैठना है कि यहां से होके ही रास्ता निगलता आगे को इनकी स आगे बढ़ेंगे अच्छा बैठ गए हैं बहुत साइज जगा है यह ज़र अपना है दो मिनिट बैठते है पानी बुनी बिते हैं फिर निकलते हैं पसीना पसीना हो गया यार बोड़ी हमारे बास एक पसेंट बैटरी थी और अब हम लोग पुलगा गाउं पहुंचे है हमारा ट्रेक अवरमस्ट कंप्लीट हो चुका है और अब हम लोग जा रहे हैं रोड की तरफ तो आप लोग दे सकते हो यह पुलगा गाउं है बहुत ही मजा आया इस ट्रेक में और हम पुलगा गाउं अब पहुंच चुके हम लोग अलकल किसी बारिश होई थे अभी ठोड़ा रुक गया बारिश यह पुलगा के यह है पुलगा के घर और कुछ होटल सोंस्टे बने हुए है यह वाला होमस्टे बहुत ही अच्छा है मैरी गोल्ड अच्छा हो मैं अच्छा यहा हुए है तर बाक बनेटवल्ड थे लागा है अच्छा हो है यह उपति बढूंक रख खुछ इव्ट नहaboutर है कि यह पासर के पासा है तो आगे तो भी गड़ घ्ट शू जब कर यह तो दो थे पासille हैं यह तो दूचा है अब यह अब अपल सीजन आने वाला है, जोटे शोटे शेव लगे हो है, ग्रिन ग्रीन झाल झाल